Maa Baap आपको पढ़ने के लिए बोलते हैं, पढ़ाई से फ़ायदा आपका होगा, Zindagi आपकी बनेगी, उन्हें तो बस खुशी मिलेगी। आज के इस वीडियो में जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, शायद आप में से बहुत से लोगों को ये बात पता होगी, पर इन बातों पर कभी गौर नहीं किया। आपके मदद के लिए आज मैं यह छोटा सा वीडियो आपके सामने लाया हूँ। आगे जो मैं बोलने वाला हूँ आप उसे समझो। इससे पहले मैं एक छोटी सी बात आपको बताने वाला हूँ। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट को पढ़ाई से एलर्जी होती है, क्योंकि वो पढ़ाई को अपने लिए नहीं पढ़ते हैं। एक बच्चे का स्टोरी बता रहा हूँ। वह अपने दोस्त के साथ शाम को खेल रहा होता है। उसे अपने पापा के काम से लौटने का टाइम पता रहता है, तो वह उससे कुछ देर पहले घर जाकर पढ़ने बैठ जाता है। उसका पापा काम से लौटता है और अपने बेटे को पढ़ता देख बहुत खुश होता है। मन में सोचता है कि मोहल्ले के सारे बच्चे खेल रहे हैं पर मेरा बेटा पढ़ रहा है। वह गर्व महसूस करता है। पर आप बोलिए, क्या वो बच्चा पढ़ रहा है या अपने पापा के घर से जाने का वेट कर रहा है? वह बच्चा तो अपने पापा के सामने बस एक्टिंग कर रहा है। अगर उस बच्चे के अंदर थोड़ा सा भी पढ़ाई के लिए अपनापन होता तो वह पापा के आने का वेट नहीं करता। जब दिल चाहता तब पढ़ने बैठता और फिर खेलने चल जाता। इसलिए अगर काम के लिए अपनापन ना हो तो ज़बरदस्ती से किया गया कार्य कभी सफल नहीं होता। जब तक आप पढ़ाई को अपना नहीं समझोगे, काम को अपना नहीं मानोगे, तब तक आपको दिल नहीं करेगा काम को करने में। अभी जो मैं बोलूँगा इस पे थोड़ा गौर कीजिएगा। अगर कभी आपके दोस्त का हज़ार रुपया गिर जाए तो आपको उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर वहीं आपका सौ रुपया गिर जाए तो चेहरे पे बेचैनी छा जाएगी। ढूंढते फिरोगे इधर उधर, क्योंकि चाहे सौ रुपया ही क्यों ना हो, वह पैसा अपना था। जब कुछ अपना खो जाता है तो दर्द होता ही है। इसलिए दोस्तों, जब आप अपने पढ़ाई को, काम को अपना मानोगे तो करने का अंदाज ही बदल जाएगा। बस और एक लाइन बोलने के बाद मैं ये वीडियो समाप्त करने वाला हूँ। Maa Baap आपको पढ़ने के लिए बोलते हैं, पढ़ाई से फ़ायदा आपका होगा, Zindagi आपकी बनेगी, उन्हें तो बस खुशी मिलेगी। धन्यवाद।